नमस्कार मित्रों, जय मातादी, दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। हमारे यूट्यूब चैनल के खास और महत्वपूर्ण जयोतिश कार्यक्रम में ब्रिश्चिक राशिवालों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपके दुश्मनों के जीवन में बहुत बड़ी घटना होने वाली है। जी हाँ, और आपके जीवन में एक बहुत बड़ा चमतकारी बदलाव होगा, क्योंकि अगले 24 घंटे के समय अवधी में आपके जीवन में बहुत बड़ी खुश्खबरी दस्तक देने वाली है। आप उन्हें उनकी गलती की सजा मिलने वाली है। इसके बारे में हम आज की इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और इसी के साथ हम यह भी बात करेंगे कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपको कौन-कौन सी बड़ी खुश्खबरी मिलने वाली है। क्योंकि सितारों का चाल बदल चुका है, अब चीते से भी लंबी छलांग लगाएगी। आपकी किस्मत। जी हाँ दोस्तों, इस समय अवधी में आपको कौन-कौन सी बड़ी सफलताएं मिलने वाली है। और उसके लिए आपको कौन-कौन से विशेश बातों का ध्यान रखना होगा, कौन-कौन सी सावधानी बरतनी है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे कि आपके दुश्मनों के साथ वह कौन-कौन सी बड़ी घटना होने वाली है। यानि की एक प्रकार से सीधी शब्दों में यूं कहें कि फोन का राम नाम सत्य होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगले 24 घंटे के भीतर आपके दुश्मनों के घर में किसी की अकाल मृत्यू होने वाली है और यह घटना हर हाल में होकर रहेगी। दोस्तों, पूरा उमीद है कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन ही इस दुनिया को अलविदा कहने वाला है। और यह सजा उन्हें भगवान ब्रह्मा विष्णु जी दे रहे हैं। जी हाँ, आपके दुश्मनों को बहुत बड़ा तगड़ा जटका लगने वाला है। अगले 24 घंटे के भीतर दोस्तों, यही दिन देखना बाकी था। जिस तरह से आपके दुश्मनों ने आपको प्रधान किया था। की अच्छाई पर सब खामोश रहते हैं। चर्चा अगर उनकी बुराई की हो, तो गूंगे भी बोल पड़ते हैं। यही है, जिन्दगी का हकीकत और दुनिया की सच्चाई। अगर बात समझ आई हो, तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में कहिएगा। जी गुरुजी, आप एकदम सही बोले, चलिए, वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर वह कौन-कौन सी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, किस तरह से आपकी किसमत की रफ्तार बढ़ाने वाली है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भगवान ब्रह्मा विष्णुजी का आशीरवाद आपके उपर है और साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए अभी बता दें कि मंगल ग्रह अभी आपके पक्ष में हैं और यह काफी लंबे समय तक आपके ही पक्ष में रहने वाला है जहां एक तरफ आपकी किस्मत चमकेगी तो वहीं दूसरी तरफ आपका भाग्यबद लेगा और जो आपके नसीब में है वह भी आपको मिलेगा जी हाँ आपकी जानकारी के लिए बता दें अगले 24 घंटे का समय आपके लिए धन प्राप्ति का समय रहने वाला है दो समय अवधि में आपकी कुंडली में धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं होगा दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूरे 41 साल बाद आपकी किस्मत का दरवाजा खुलने जा रहा है अगले 24 घंटे के अंदर आपके भाग्य का दरवाजा खुलेगा और जो आपके भाग्य में भगवान ब्रह्मा जी ने लिखा है वह सब कुछ मिलेगा दोस्तों आपको जो जो चाहिए आप वह सब कुछ भगवान से ममांग लेना क्योंकि भगवान अब आपकी सभी इच्छा पूरी करेंगे और याद रखिएगा ऐसा मौका दोबारा नहीं मिले हैं सपने उनके पूरे होते हैं जो अपने जिद पर अड़े रहते हैं सपने पूरे करने के लिए बातों से नहीं रातों से लड़ना पड़ता है और याद रखिएगा यह कल्योग है अगर आप अपना सब कुछ भाग्य के भरोसे छोड़ोगे तो आपको वह भी नहीं मिल पाएगा जो आपके नसीब में होगा इसलिए अपना सब कुछ भाग्य के भरोसे नहीं त्यागना चाहिए अगर बात समझाई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा राधे राधे जैश्री कृष्णा आज आपको अपनी आराम द साथ बहते रहने के स्थान पर जीवन जीने की सही भावना आएगी यह इस समय आपको मुश्किल जरूर लगेगा लेकिन अगर एक बार आप यह कर गए तो आपका जीवन ही बदल जाएगा आज ठंड जुकाम वाइरल संक्रमन और दूसरी तरह के सभी संक्रमनों से सावध के नुस्खे आजमाएं इनसे ज्यादा लाभ मिलने की संभावना है अब जीवन शैली में बदलाव भी लाभकारी सिद्ध होगा सावधान रहें क्योंकि धोखा धड़ी और प्रवंचना तेजी से आपकी तरफ भड़ी एच रही है हालांकि यह बिना किसी खास भूती प्रदान करेगा भविष्य में आपको अपने प्यार पर खहुशी मिलेगी पर अभी बहुत ज्यादा व्यक्त करने से बचें आज का दिन विपनन के लिए बहुत ही कारगर साबित हो सकता है जो कि आपके व्यसाय को आगे की ओर ले जा सकता है ये जरूरी है कि आप विपनन नीतियां बनाते हुए न्याय संगत निर्ने ले ताकि आप बहतर नीतियां बना सके अगर आज आपने कोई कार्यशाला या सार्वजनिक समारो अपने व्यसाय को आगे ले जाने के लिए रखा हुआ है तो वो काफी अच्छा रहेगा जो भी संपर्क आप बनाएं रचनात्मक उर्जा से भरे होने के बावजूद भी चुपचाप बैठा रहना आपके लिए तनाव का कारण बन सकता है लेकिन इससे परेशान नहों आपकी पहचान को कोई नुकसान नहीं होगा केवल इसमें देरी हो सकती है ऐसी क्षणिक खुशियों के चकर में ना पड डिडी एच सकती है आप पिछले कई दिनों से अपनी डाइट में काफी सारे अंतर लाने के बारे में सोचते रहे हैं लेकिन कई तरह के संदेहों ने आपको रोक रखा है आज आपके सभी संदेह दूर हो जाएंगे और आपको यह भी पता चल जाएगा कि आपको अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए क्या करते रहना है इससे आपकी जीवन शैली पूरी तरह बदल जाएगी जो नया तरीक आप अपनाने वाले हैं वो शुरुआत में अजीब सा लगेगा पर आपके लिए सबसे लाभधायक यही है फ्लर्ट करने में आपको महारत हासिल है और य आपको भी कोई अधिक गंभीरता से नहीं लेगा और आप भी किसी को जरूरत से ज्यादा डिमांड करने की छूट न दें तो अच्छा रहेगा आप अपने कैरियर की शुरुआत में हैं इसलिए आपको सीड़ी पर अगला कदम रखने और पीछे चले गए पत को देखने क की जरूरत है इन स्थानों में की गई कोई गलती का भुक्तान आपको बाद में करना पड़ी डी डी एच सकता है खुद के लिए कुछ प्रस्ताव बनाने के लिए समय निकाले आपको विरासत में मिला धन का कुछ हिस्सा या पैसा प्राप्त हो सकता है इसलिए वीडियो को आधा अधूरा मत देखिएगा अगर आपको अपने जीवन की सटीक और महत्वपून जानकारी प्राप्त करनी है तो वीडियो को पूरा कम्प्लीट देखिएगा आपकी जानकारी के लिए बता दे कि भगवान श्रीहरी जी के आशीरवाद से अब आपके जीवन में बहु खुशखबरी एंट्री देने वाली है अगले 24 घंटे के भीतर बहुत बड़ी दंदार खुशखबरी आपको मिलने वाली है क्योंकि दो बड़ी खुशखबरी आपका बेसबरी से इंतजार कर रही है और ये खुश्खबरी अगले 24 घंटे के भीतर किसी भी हाल में आपको मिलकर ही रहेगा दोस्तों इस खुश्खबरी से आपको बहुत बड़ा लाब होगा बहुत बड़ा धन लाब होगा धन की प्राप्ति होगी क्योंकि आपके भाग्य के सभी सारी समय आपके जीवन में फिर दोबारा नहीं मिलेगा इसलिए ध्यान रखिएगा कि वीडियो को मिस करने की भूल मत करना जी हां क्योंकि ग्रहन अक्षत्र की छाल के हिसाब से आज की यह वीडियो आपके लिए खास आपके फायदे के लिए निर्मान किया गया है दोस्त सचे दिल से सच्चे तन मन से सच्चे रदय भाव से जय श्री हरी विष्णुजी जय मया लक्ष्मी जी जरूर लिख दें दोस्तों जो भी वक्त भगवान श्री हरी विष्णुजी को सच्चे दिल से मानते हैं वही लोग नीचे कमेंट बॉक्स में उनका नारा नास्तिक लोग। मेरे वीडियो से दूर ही रहना दोस्तों किस्मत के घोड़े अचानक ही दौड़ पड़ेंगे। आत्मक प्रभाव सीधा सीधा आपके ऊपर पड़ता दिखाई दे रहा है। जी हाँ, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि ग्रहों के राजकुमार भगवान सूर्य देव जी हैं और सूर्य पुत्र न्याय के देवता भगवान शनी देव जी हैं। इसलिए अब आपकी राशी के ऊपर दो बड़े देवता का नजर पढ़ने वाला है। जी हाँ, इसलिए अब आप हो जाईए। तयार, क्योंकि ग्रहों की राजकुमार भगवान सूर्य पुत्र शनी देव जी के आशीरवाद से अब आपके जीवन में बहुत ही अच्छा समय आने वाला है। क्योंकि आपकी जिन्दगी में एक बहुत ही बड़ा बदलाव होने वाले हैं। क्योंकि यह जो घटना होने वाली है, यह कोई साधारन घटना नहीं है। आपकी जिन्दगी में पहली बार ऐसा घटना होगा। अगले 24 घंटे के अंदर इतनी बड़ी खुश खबरी इतना बड़ा सर्प्राइज आपको मिलेगा। और आप कहेंगे हे भगवान, हे प्रभू, आपकी लीला अपरमपार है, इतनी बड़ी खुश खबरी हमारे जोली में डाल दी, मैं इसे कभी भूल नहीं पाऊंगा। इतनी बड़ी खुश खबरी अगले साथ जन्मों तक याद रहेगा प्रभू, क्योंकि अब आपकी जिन्दगी में एक ऐसा महा दौर शुरू होने वाला है, जिसका आनंद आप और आपके पूरे परिवार मिलकर उठाओगे। जी हाँ, जिन्दगी आपकी समवर गई, क्योंकि इस समय ऐसा घटना आपकी जिन्दगी में होगी, जिसे सुनकर आप खुशी से जूम उठोगे। बसरते आज की वीडियो को एकदम अकेले में ही देखना, अपने घर में कुंडी लगाकर वीडियो देखना आपकी जिन्दगी बदलने वाली है, आपके जीवन में चार चांद लगने वाला है, जी हाँ क्योंकि मा ताराचंडी जी के आशीरवात से, मा काली का जी के आशी उनी तरक्की होगी। जी हाँ, इतना भाग्यशाली समय आपके जीवन में आ गया है, इसलिए इस भाग्य सारे समय को आप यूं ही जाने मत दीजिएगा। भगवान ने बहुत बड़ी संपत्ती आपका नाम करने वाले हैं, क्योंकि अचानक तेज हो गई आपकी किस्मत। जी हाँ, अचानक ही घोड़े के जैसी दोड़ पड़ेगी। आपकी किस्मत देखने वालों को भी 440 वोल्ट का जटका ना लगे तब कहना। नहीं है, और कुछ लोग तो ये भी कहने लगते हैं कि गुरु जी की भविश्यवानी सच नहीं होती है दोस्तों, भविश्यवानी सच तभी होगा, आपको लाभ तभी मिल पाएगा, जब आप वीडियो को देखोगे. वीडियो में बताई गई सभी बातों को ध्यान से सुनोगे, एक-एक बातों पर गौर करोगे, अच्छे से सुनोगे, अच्छे से समझोगे, जो उपाय हम बताते हैं, उपाय को ध्यान से करोगे, तभी ना आपको लाभ मिल पाएगा जानकारी के लिए. हम आप सभी को बता दें कि हम वीडियो में जो भी उपाय बताते हैं वह सभी उपाय बिलकुल फ्री होता है बिलकुल मुफ्त होता है उपाय में आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होगा और लाब इतना जबरदस्त होगा कि आप भी खाओगे कि हाँ गुरु जी ने बहु लोगों की बुरी नजर आपके उपर पढ़ सकता है इसलिए किसी की बुरी नजर लगने से पहले ही आपको यह उपाय कर लेना है उपाय हम बता रहे हैं अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर शनिवार के दिन नीम्बू और मिर्ची दोनों को एक साथ बांध कर लटका दे और हर शनिवार को एक नया नीम्बू मिर्च दर्वाजे पर लटकाए और पुराना वाला किसी सुनसान या अपने घर के पीछे की तरफ फेंग दें लोग चाहकर भी आपका कुछ नहीं बिगाण पाएगा जी हां दोस्तों अब आपके जीवन में अच्छा समय आने वाला है और आप अपने जीवन में खूब सारा तरक्की करने वाले हो जी हां दोस्तों पूरे यूट्यूब पर आपको किसी ने यह बात नहीं बताया होगा और नहीं आपको भक हुआ होगा अगर आप पहले जान जाते तो आपके जीवन से हर एक परेशानी हर एक दुख कि जीवन में ऐसी कोई समस्या आज तक जन्म नहीं लिया है कि जिनका समाधान ना हो क्योंकि दुनिया में हर बीमारी का इलाज होता है बस आज की वीडियो को अंत तक देखिएगा आपके सभी समस्याओं का समाधान मिलेगा क्योंकि वीडियो में ही हमने सावधानियां भी बताई हैं, जरूरी उपाय भी तैं हैं, और खुशखबरी तो है ही, वह भी एक नहीं, कई बड़ी खुशखबरी आपको मिलेगी, जी हाँ, और हम इस बात की गारंटी लेते हैं, कि इस वीडियो को आप अंत तक देख लोगे, तो कोई भी परेशानी आपके जीवन में नही रहेगा, आप जो भी चीज चाहते हैं, वह सभी चीज आपके कदमों में होगा, ये सभी बातें हम यूही हवा में नहीं कह रहे हैं, इसका फुल प्रमान भी देंगे, जिससे आपको यकीन भी हो जाएगा, आज की इस वीडियो में हम आपके जीवन की पूरी सच्चाई ब अब हम वह सच्चाई खोल कर ही रहेंगे, और सब के सामने लाकर ही रहेंगे, चाहे मुझे भला कहे या बुरा, आज तो हम सच्चाई बता कर ही रहेंगे, अगर आपके अंदर सच सुनने की क्षमता हो, तभी आप वीडियो को देखिएगा, वरना आप यहीं पर वीडियो धीरे खुदगर्ज होते जा रहें हैं, सेलफिश बनते जा रहें हैं, लोग यह सोच रहें हैं कि अपना काम बनता भाड में जाए जनता, जी हाँ, यही चीज हर एक इनसान के अंदर पैदा हो रहा है दोस्तों, अपनी लड़ाई खुद ही लड़ना पड़ता है, और एक बात हमेशा याद रखिएगा, मांगने से कुछ नहीं मिलेगा, जी हाँ, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं, मांगने वालों को सिर्फ उतना ही मिलता है, जितना की मेहनत परिश्रम करने वाला इनसान छोड़ देता है, इस कल्यूग में उतना भी सीधा मत बनो कि आपकी मेहनत का हक कोई और लेकर चला जाए, आपकी अच्छाई का फाइदा सब लोग उठा रहे हैं, इसलिए आप अपने जीवन में ही परिशान हैं, भगवान आपको देने में कमी नहीं करता है, भगवान आपको बहुत कुछ दे रहा है, लेकिन कुछ चतुर लोग आपकी हक, आपकी मेहनत का फल लेकर जा रहा है, अब आप सावधान हो जाईए, क्योंकि आपके नसीब में बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत बड़ा सर्प्राइज मिलने वाला है, अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो यह भी मौका आपके हाथ से चला जाएगा, द सभी के जीवन काल में ऐसा बदलाव लेकर आने वाला है, ऐसा मोड लेकर आने वाला है, अगर आप इस मोड पर संभल गए, आसानी से पर हो गए, तो दोस्तों आपकी जिंदगी पहले जैसी जिंदगी नहीं रहेगी, जी हाँ, कहने का तातपर्य है कि आपकी पूरी संकारी के लिए बता दे, कि आपके बंद किस्मत का ताला खुल चुका है, नियाय के देवता, भगवान शनी देव जी ने आपके बंद किस्मत के ताले को खोल दिये हैं, जिससे कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर, आप अपने जीवन में इतनी बड़ी काम्याबी हास कि आपको भी अपनी आखों पर यकीन नहीं होगा, जी हाँ, ऐसा चमत कारिक घटना पहले कभी भी आपके जीवन में नहीं हुआ होगा, क्योंकि नियाय के देवता भगवान शनी देव जी इस समय आपके उपर बहुत ही ज्यादा महरबान है, और वह आपके घर आने वाले हैं, आप कूद कूद कर नाचते फिरोगे पूरे गली महले में, क्योंकि अंतरिक्ष के बहुत बड़े देवता, बहुत बड़ी शक्ती का शुबचरण, शुबकदम आपके घर पड़ चुका है, जी हाँ, और जैसे ही इस देवता का शुबकदम आपके घर पर पड़ेग सबसे पहले आपके घर के जितने भी नकारात्मक शक्ती हैं, नकारात्मक ग्रह दोश है, बुरी साया, उन सभी को सर्वनाश कर देंगे ये शक्ती, और आपकी घर को, आपकी जिंदगी को एक नई शुरुआत होगी, मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता अब आपके परिवार में, अब आपके जीवन में ऐसे ऐसे चमतकार होगी, ऐसे ऐसे परिवर्तन होगे, जिनके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा, आपने कभी कलपना भी नहीं किये होगे, जी हाँ, क्योंकि काम्याबी ही कुछ ऐसी है, लोग आपसे बात करने के लिए तरसेंगे, सब लोग ये सोच सोच कर परेशान होगी कि आखिर इन्होंने वह कौन सा काम किया है, जो कि रातों रात अमीर बन गए, इतने बड़े आदमी बन गए, आखिर इन्होंने कौन से देवी देवता का पूजा किया, कौन से भगवान को चढ़ावा चढ़ाया, ये सोच सोच कर सब लोग पागल हो जाएंगे, जी हाँ, लेकिन कोई समझ नहीं पाएगा दोस्तों, इन सभी का कारण है, यह बड़ी शक्ती जिससे बड़ी शक्ती का चमतकार आपके जीवन में हो रहा है, जो बड़ी शक्ती आपके घर में प्रवेश कर रहे और वह शक्ती कोई और नहीं, सबके साथ न्याय करने वाला, सबके कर्मों का फल देने वाला और बुरे कर्म करने वालों पापियों को दंड देने वाला न्याय के देवता भगवान शनी देव जी हैं, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, भगवान शनी देव ज आपकी बंद किस्मत के ताले को खोल दिया है। ऐसा किसी दुश्मन के भी साथ ना हो, क्योंकि आप बहुत दुख तकलीफ जहले हैं। और यह दुख तकलीफ लोगों ने बेवजह आपको दिया है, इसमें आपका कोई भी गलती, कोई भी दोस्त नहीं था, फिर भी लोगों ने आपके साथ ऐसा किया। लेकिन कहते हैं न, सब का मालिक एक है, वही उपर वाला। जी हाँ, उपर वाला भगवान सब देख रहे हैं कि कौन क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है। हमारे गुरुजी कहते थे कि किसी से डरो या न डरो, लेकिन अपने कर्मों से एक बार जरूर डरना, क्योंकि भगवान तो माफ कर देते हैं, लेकिन कर्मों का परिणाम भुगतना ही पड़ता है। और इनसान की सांसे गिनता है कि कल कितनी थी और आज कितनी कम हो गई। ये अशुब है, ये सब कुछ बताएगा, आपका राशिफल। जी हाँ, इस राशिफल के जरिये हम जान सकते हैं कि आने वाला समय हमारा कैसा रहेगा। इस आने वाले समय में हमारे साथ कौन सी बड़ी घटना होगी, कौन-कौन से लाब होगी और कौन-कौन से नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए यह राशिफल बहुत ही महत्वपून, बहुत ही लाबदायक होता है। राजा की कुरसी, यानि की राज सिंहासन पर बैठ कर राजा बनोगे, क्योंकि भगवान ब्रह्मा जी ने दे दिया है बहुत बड़ा आदेश। अब आप भगवान ब्रह्मा जी के आशीरवाद से बहुत आगे तक जाओगे, और आप अपने जीवन में ही खूब सारा तर पूर्ण बात बताने वाले हैं। जो भी बात बताएंगे, यह सभी बात आपके जीवन में ही 100% सटीक बैठने वाली है। एक भी बात अगर जूट निकली या फिर गलत हुआ, तो आप जो कहोगे वह करने के लिए हम तैयार हैं। क्योंकि खगोली अविशलेशन तथा पंचांग गणना करने के बाद आज की है वीडियो आपकी फायदे के लिए बनाए हैं। अब आपको सिर्फ और सिर्फ लाब होगा। जी हाँ, महनत कम और लाब ज्यादा। पहले आपके जीवन में ऐसा होता था कि आप महनत ज्याद हो। नौकरी का क्षेत्र हो, व्यापार का क्षेत्र हो, करियर का क्षेत्र हो, शिक्षा का क्षेत्र हो या बिजनेस का क्षेत्र हो। हर एक क्षेत्र में आपको लाब होगा, आपको विशेश सफलता मिलेगी। जी हाँ, क्योंकि इस समय ग्रह गोचर में कई ऐसे शुभ संयोग निर्मित हो रहे हैं, जिसका शुभ प्रभाव सीधा सीधा आपकी राशेवालों के जीवन पर पढ़ने वाला है अब आप हर एक क्षेत्र में जीत हासिल करोगी, चाहे वह नौकरी हो या फिर कोट का चहरी का मामला सब जगह आपकी जीत होगी और आपके दुश्मन परस्थ होंगे, आपके दुश्मनों की बोलती बंद हो जाएगी, आपका दुश्मन अब आपके सामने बोल भी नहीं पा जी हाँ, ऐसा भाग्यशाली जीवन आपके जीवन में आ गया है, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, बहुत समय पश्चात भगवान ब्रह्मा जी के आशीरवाद से आपकी कुंडली में तरक्की के योग दिखाई दे रहे हैं, धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं, जिससे कि अब आपको काफी बड़ी मात्रा में धन मिलेगा और आप अपने जीवन में रफ्तार के साथ आगे बढ़ोगे, तरक्की पर तरक्की करते जाओगे, जी हाँ, अब आपकी बिगडी से बिगडी किस्मत सुधरने वाली है, लेकिन अब आपको सावधान हो ज चुके हैं, वह आपको परेशान करने के लिए डरने की कोई बात नहीं है, वह आपको कुछ बिगाड नहीं सकता, सिर्फ परेशान ही कर सकता है, वह भी अगर आप मेरे द्वारा बताये गए बातों पर चलेंगे, कुछ विशेश बातों को ध्यान में रखेंगे, कुछ धानी बढ़तेंगे तो वह लोग आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएगा दोस्तों, दुश्मन कभी नहीं चाहती हैं कि आप उनसे आगे बढ़े, आप उनसे ज्यादा तरक्की करे, आपका दुश्मन हर वक्त एक नया शडयंत्र रचते हैं, लेकिन आप देवी देवता के उखाड पाएगा, जी हाँ दोस्तों, भगवान से हम आपके लिए बस इतना ही प्रार्थना करते हैं कि, हे भगवान, हे प्रभू, हे ईश्वर, आपकी खुशियों को किसी की नजर न लगे, आपके जीवन में खुशियां आजादी ऐसे ही बरकरार बनी रहे भगवान, आ इन अगले 24 घंटे के समय, अंतराल में आप बहुत बड़ी काम्याबी हासिल कर सकते हो, इसलिए इस समय अवध्धी में अगर आप किसी भी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं, तो आप दिल खोल कर कर सकते हैं, क्योंकि यह अगले 24 घंटे का समय, आपके लिए लाभ द सफलताओं की प्राप्ती और बड़े-बड़े मुकाम हासिल कर सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी और सबसे बड़ी इंपोर्टेंट बात यह है, कि उन क्षेत्रों से भी अब आपको लाभ होने वाला है और सफलता मिलने वाली है, जि समय आपके लिए भाग्य उदय का समय रहने वाला है, इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, मेरे प्यारे साथियों, वीडियो को थोड़ा सा भी मिस मत करना और इस वीडियो को शुरू से लेकर एकदम अंत तक देखना दोस्तों, पूरा वीडियो देखना, तब तक आप पूरा नहीं देखोगे तब तक आपको लाब नहीं मिल पाएगा और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला हूं और बहुत बड़ी गुप्त खबर सुनाने वाला हूं तो चलिए जानते हैं अगले 24 गंटे का महाराशिफल किस प्रकार से अ आपको अपने जीवन काल में धन से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं मिलने वाली है क्योंकि सभी समस्याओं का अब अंत होगा जी हां भगवान ब्रह्मा विश्नुजी अंत करने वाले हैं दोस्तों पूरे घर में ताला लगा देना और किसी कोने में एकांत जगह बैठ कर एक दम अकेले में ही वीडियो देखना क्योंकि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर जो बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाली है यह खुशखबरी सब को हिला कर रख देने वाले हैं जी हां क्योंकि ऐसी खुशखबरी सब को नहीं मिलता है बहुत खुश नसीब वालो जी हां दोस्तों पूरा जीवन भर खून की आंसू रोना पड़ेगा। क्योंकि भगवान ब्रह्मा विश्णु जी ने आपके लिए बहुत बड़ा संदेश भेजा है। इस संदेश सर्ते आपको महनत करना होगा। इस समय में आप जितनी ज्यादा महनत करोगे आपको उतना ही ज्यादा लाब हो जाएगा। मैं आपके लिए कौन सी बड़ी नहीं चलना चाहिए वरना जो कुछ आपको मिलने वाला है वह सब आप गवां सकते हैं और आपके सारे सपनों पर पानी फिर सकता है अगर आप चाहते हैं कि यह खुश खबरी आपको मिले यह शुभ संदेश आपको प्राप्त हो और भगवान ब्रह्मा विश्णु जी जो सं भगवान ब्रह्मा जी के आशीरवाद से भगवान विश्णु जी के आशीरवाद से अगले 24 घंटे के अंदर आपको करोडों की संपत्ति मिलने वाली है और आप अपनी जिंदगी को राओ जाओं की तरह जीने वाले हैं दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आ भगवान ब्रह्मा विश्णु जी के आशीरवाद से अगले 24 घंटे के अंदर कौन-कौन सी बातें, कौन-कौन सी गुप्त खबर और कौन-कौन सी बड़ी खबर आपको पता चलने वाली है इसी के बारे में संपून जानकारी आपको विस्तार से बताएंगे क्योंकि ग्र